Hi friends, Hindi decoded channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सहस्त्र का अर्थ होता है हज़ार और सहस्त्र फन शेषनाग के होते हैं। इन फनों पर मणि का दीपक रहता है, लेकिन प्रस्तुत निबंध में लेखक ने इसे शेषनाग सब शब्द से अभिहित नहीं किया है। इसके प्रकाश से आलोकित प्रदेश मणिपुर की सौंदर्य गाथा सहस्त्र फनों का मणिदीप नामक निबंध में की गई है। दोस्तों, इसके लिए कुबेरनाथ राय मिथक, पुराण, इतिहास, भूगोल सभी को छानकर इसमें अभिव्यक्त करते हैं। भारतीय संस्कृति के अनुसार यह संपूर्ण पृथ्वी शेषनाग के फन पर टिकी हुई है, अतः उनकी शक्ति अतुलनीय है। प्रस्तुत निबंध में भारतीय संस्कृति तथा मिथकीय वर्णन के चलते तत्सम बहुल शब्दावली का प्रयोग किया गया है। कुबेरनाथ राय गंभीरता से केवल गंभीर बातें ही नहीं कहते, वरन कल्पना की उड़ान भरते हुए बातों, विचारों, इतिहास, मिथ आदि को अत्यंत कोमलता से स्पर्श करते हुए वर्णन करते चले जाते हैं। तो दोस्तों, आज के अध्याय में हम कुबेरनाथ राय के निबंध सहस्त्र फनों का मणिदीप के सारांश पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय। सहस्त्र फनों का मणिदीप निबंध में मणिपुर के सौंदर्य का उद्घाटन किया है। इसमें लेखक ने मणिपुर के बनने की पौराणिक और ऐतिहासिक कथा का वर्णन किया है। दोस्तों, मणिपुर पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है और इतिहासकारों का मत है कि मणिपुर में कुकी चीन नागाओं के वंशज रहते हैं, जो कि अपने आप को मेथई कहते हैं। मेथई का अर्थ होता है भिन्न जन, यानी कि भिन्न भिन्न प्रदेशों के आए हुए लोग। प्राचीन आर्यों ने मणिपुर को गंधर्व लोक, यक्षलोक, अप्सरा भूमि, कदली वन आदि नामों से संबोधित किया। समाज व्यवस्था की दृष्टि से यदि देखा जाए तो मणिपुर एक नारी प्रधान राज्य है, क्योंकि यहाँ पुरुष की तुलना में नारी की प्रधानता देखने को मिलती है। तो चलिए दोस्तों, अब इस निबंध के सारांश को जानते हैं। भगवान कृष्ण वृंदावन में गोपियों के साथ नृत्य, नित्य रास लीला किया करते थे और जब यह बात देवलोक तक पहुँचती है तो शिवजी जी के मन में इस रास लीला को देखने की इच्छा जागृत होती है और शिवजी कृष्ण जी से अनुरोध करते हैं, लेकिन कृष्ण जी उन्हें रासलीला देखने के लिए मना कर देते हैं। मिथकीय कथाओं के अनुसार शिवजी के तीन नेत्र थे और एक बार शिवजी ने अपने नेत्रों की अग्नि से कामदेव को भस्म कर दिया था। और जब रति उनसे अनुरोध करती है कि इनको जो आपने भस्म किया है इन्हें फिर से ज़िंदा कर दो, तो उनके अनुरोध पर शिवजी उसे अशरीरी रूप में उपस्थित रहने का वरदान दे देते हैं। और दोस्तों, कोई भी रासलीला कामदेव के बिना अधूरी मानी जाती है, उनका होना वहाँ बहुत ज़रूरी होता है। इस और कामदेव शिवजी के आगे इस बात के बाद जाने से डरते हैं।
अब नर्तकियाँ भी जो होती है वो शिव जी के सामने उपस्थित, शिव जी की उपस्थिति से असहज महसूस करती। तो शिव जी के जब बहुत अनुनय विनय के बाद यह तय होता है कि शिव जी रासलीला तो देखने आएँगे, लेकिन वहाँ अपनी आँखों से उस नृत्य को नहीं देखेंगे, बल्कि पीठ के बल खड़े हो जाएँगे। और शिव जी ऐसा ही करते हैं और उन्हें उस नृत्य में आनंद भी बहुत मिलता है। जब वो वापस अपने कैलाश पर्वत पर आ जाते हैं तो वो पार्वती के साथ नृत्य करने के लिए वृंदावन जैसी शांत, एकांत और मनोरम भूमि की तलाश करने के लिए निकल जाते हैं। और फिर उन्हें जो सबसे ज़्यादा स्थान पसंद आता है, वह चारों तरफ़ से पानी से घिरा हुआ होता है। महादेव जी वहाँ पर त्रिशूल के आघात, त्रिशूल से एक आघात करते हैं और जो वहाँ का जल था वो बाहर निकल जाता है और उस जगह धरती उत्पन्न हो जाती है। और दोस्तों, इस प्रकार मणिपुर की स्वर्ण भूमि प्रकट होती है। वही जल आज मणिपुर में इम्फाल नदी के रूप में बह रहा है। तो इस प्रकार मणिपुर के साहित्य संस्कृति पर भगवान शिव का प्रभाव है और यहाँ का नृत्य और संगीत कोमल भावों से अनुप्रेरित है। शिव पार्वती द्वारा किया गया नृत्य आज वहाँ लास्य के रूप में जाना जाता है और इसी नृत्य से मणिपुरी रास नृत्य उत्पन्न हुआ है। दोस्तों, कुछ सालों बाद आर्यों के आगमन से मणिपुर की संस्कृति में परिवर्तन हुआ। जो यहाँ की मिट्टी है वह कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है, क्योंकि इस मिट्टी में यहाँ पेड़ पौधे लता अपने आप अपने आप उग जाती हैं, इसलिए ये उपजाऊ नहीं है कि वहाँ पे हम और कुछ उगा सके। इसीलिए मणिपुर में घने जंगल देखने को मिलते हैं। अब जहाँ निबंध कहानी का रूप धारण करता है, वहाँ हमारे सामने दो पात्र आते हैं। एक तो मेघ यानी कि जो बादल है और दूसरा एक काबुई कन्या, जिसका नामकरण मेघ ने दामिनी के रूप में किया है। एक बार उज्जैन के महाकाल की आरती देखने के बाद जब मेघ घूमता हुआ मणिपुर पहुँचता है तो वहाँ वह देखता है कि नदी के जल में एक मुँह धोती हुई काबुई कन्या, जो कि बहुत ही सुंदर होती है, उसकी सुंदरता पर मेघ मुग्ध हो जाता है और वे दोनों साथ साथ रहने लगते हैं। दोस्तों, काबुई मणिपुर की उस जाति की कन्या है जो चारणों और भाटों की तरह गीतों और कथाओं को अपने कंठ में बसा लेती है। अब इन दोनों के जादुई विचरण, निरीक्षण, अनुभव और अनुसंधान को लेखक ने अति कुशलता और मनमोहक ढंग से शब्दबद्ध किया है। इस प्रकार सहस्त्र फनों के मणिदीप मणिपुर की रोमांचक कहानी निबंध के रूप में रूपायित हो जाती है।
दोस्तों, इस प्रकार यह निबंध इस निबंध में प्राचीन भारतीय संस्कृति के कई अपरिचित संदर्भ हमारे सामने प्रकट होते हैं, जो कि आज के पाठकों के लिए अनजाने हैं। लेखक ने पुराण और इतिहास दोनों के संदर्भों द्वारा मणिपुर की संस्कृति के सौंदर्य को इस निबंध के द्वारा पाठकों को समझाने का प्रयत्न किया है। दोस्तों, ये हमने जाना सहस्त्र फनों का मणिदीप निबंध जो कि कुबेर नाथ राय का लिखा हुआ है, इसके सारांश के विषय में। हिंदी भाषा के और भी प्रमुख विषयों पर हम आगे के अध्यायों में समय समय पर चर्चा करते रहेंगे। लेकिन दोस्तों, उसको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही साथ आप अपने मन में उत्पन्न होने वाले प्रश्नों को इस कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछकर आप, मैं उनका उत्तर देने की शीघ्रातिशीघ्र कोशिश करूँगी। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।